नमस्कार दोस्तों क्या आपको पता है कि मौमोज आपकी जिंतिगी कैसे बरबाद कर रहा है दोस्तों आजकल आप लोग देख रहे होंगे कि गली, महले, नुकर पर, सिल्वर के स्ट्रीमर में उबलते हुए मौमोज तीकी लाल मिर्ची की चटनी के साथ खाते हुए आपने कई लोगों को देखा होगा आईए साइंटिफिक तरीके से आपको पांच रीजन बता रहा हूँ कि कैसे मौमोज आपके स्वस्त को खराब कर रहा है और कितनी बीमारिया यह पैदा करता है मौमोज दोश्तो नमबर वन रीजन मौमोज मैदा के बने हुए होते हैं और मैदा गेहूं का एक उतपाद है जिसमें से प्रोटीन वा फाइवर निकाल लिया जाता है और ये सिर्फ मृत स्ट्रेच ही बचा रहता है मैदे में प्रोटीन नहीं फाइवर ना होने की वज़े से ये मैदा एसिडिक हो जाता है और शरील में जाकर हड्डियों की केलσιयम को सोख लेता है मैदा अच्छी तरीके से डाइजेस्ट नहीं होता है और कई रार हमारी आतों में जाकर चिपक जाता है और हमारी आतों को ब्लॉग कर सकता है और कई तरह की बीमारियों को पैदा कर सकता है शरीड के दोस्तों नमबर दो रीजन आपने गौर किया होगा कि घर में बनाय हुए जो मोमोज होते हैं वो थोड़े से पीले होते हैं जबकि मार्केट में बने हुए मोमोज वो वाइट कल के ऊते हैं की इसलिए वोते हैं कि इसके अंदर बहुत सारा कायमीकल मिलाया जाता है जैसे की बीकिडेमी की वज़े से हमारी किड्σι और रप करता है साथ बद्याज होने के खत्रे काफी बढ़ जाते हैं तीसरा रीजन तीखी लाल मिर्च की चट्वी उत्तेजक होती है साथ ही ये लो क्वालिटी की भी होती है जिससे पाइल्स, गैस्टाइटिस, पेट, आतों में ब्लेडिंग हो सकती है दोस्तो चौथा रीजन क्या है दोस्तो आपने देखा कि कुछ मोमोज बेचने वाले मोमोज में मोनो सोडियम, ग्लूटा मेड मतलब के MSG नामक केमिकल मिलाते जो इसके टेस्ट को बढ़ाता है और इसे सुगंदित बनाता है MSG से मोटापा भी बढ़ता है और साथ में कई तरीकों की बीमारिया भी करता है जैसे की ब्रेन, नर्वर की समस्या, चेस पेन, हार्ट रेट, इंकिरीज मतलब हार्ट की दिक्कत, ब्लड प्रेशर की समस्या, कई तरह की समस्या कर सकता है दोश्तो, कुछ जगह, न्ट वेज मोमोज में, डेड एनिमेल के मीट को मिलाया जाता है और वेज मोमोज में, सडी, गली, जो सबजिया होती हैं, वो वेज में मिलाये जाती हैं जिससे कई तरीके के इंफैक्षन होते हैं हमारे शरीड में दोश्तो अगर इन सभी बीमारियों से बचना है तो मोमोच के मतलब मैदय वाली चीज़ों को एवाइड करें तो दोश्तो आज के लिए बस दिने अगली वीडियो फिर मिलते हैं